अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं आपकी लाइफस्टाइल मेडिकल स्पेशलिस्ट। आज हम बात करेंगे क्या आप ज़ियाबीतस को रिवर्स कर सकते हैं। आम ज़बान में ज़ियाबीतस को शुगर भी कहते हैं। जी हाँ, बिल्कुल। आप सेहतमंद खुराक, वर्जिश और वज़न में कमी से ज़ियाबीतस को रिवर्स कर सकते हैं, यानी उसको नॉर्मल ब्लड शुगर आपका हो सकता है। It is not a cure. क्या ज़ियाबीतस का कोई इलाज नहीं है? आमतौर पे यही एक ख्याल पाया जाता है कि शुगर का कोई इलाज नहीं है, लेकिन ये सही नहीं है। टेक एक्शन टुडे, इस पे फौरी अमल करना बहुत ज़रूरी है। अगर आप समझते हैं कि आपको अपनी ज़ियाबीतस जो है वो रिवर्स करनी है। लूज़ वेट इफ़ नेसेसरी, अगर आपका वज़न ज़्यादा है तो ये मौज़ूँ होगा कि आप सबसे पहले वज़न कम करें। ये बहुत मुश्किल नहीं है ये, लेकिन इतना आसान भी नहीं है। तो मैं आपको थोड़ी सी बैकग्राउंड इंफॉर्मेशन देती हूँ ताकि आपको पता चले कि आपका ज़ियाबीतस जो है वो आपके साथ क्या करती है। बेशक आप अपना ब्लड शुगर जो है वो कंट्रोल भी कर लेते हैं मेडिसिन्स के साथ या इंसुलिन के साथ, लेकिन ये किस तरह आपकी जिस्म को खोखला करती है। तो सबसे पहले जो शुगर की वजह से कॉम्प्लिकेशंस होती हैं उनको देखते हैं। दिल की बीमारियां सबसे ऊपर हैं, इससे आपका जो है वो हार्ट अटैक भी हो सकता है, दिल फेल भी हो जाता है। इसके अलावा पाँव पे ऊपर ज़ख़म बन जाते हैं और बहुत सारे लोगों को अपना पाँव कटवाना भी पड़ जाता है ताकि उसका जहर जिस्म के दूसरे हिस्से में ना फैल जाए। फिर इससे दिमागी कमज़ोरी भी हो जाती है, आपको फ़ैसला करने में मुश्किल होती है, भूलना चीज़ें शुरू हो जाती हैं। और इसके अलावा ये हमारे असाब को भी मुतासिर करती है और इससे हमारे टांगों, हाथों और पाँव सुन्न हो जाते हैं और फिर इससे गुर्दे भी फेल हो जाते हैं। और इसके अलावा जो आँखों का पर्दा है वो भी मुतासिर होता है। इसके अलावा मोतिया जल्दी आँखों में उतर आता है। तो ये बहुत सारी इसकी कॉम्प्लिकेशंस हैं। अब गुर्दे फेल होने की क्या अलामात हैं? पाँव सूज जाते हैं या आँखों के गिर्द या मुंह के ऊपर सोजन हो जाती है, सर दर्द करता है, पेशाब पहले बार बार आता है फिर बहुत कम आता है। और अगर आप अपने पेशाब को देखें तो वो सफ़ेद सा जो है होता है, जैसे उसमें किसी ने जो है वो क्लाउडी सा जिस तरह हो जाता है। और इसके अलावा खून की कमी हो जाती है, उससे सांस फूलता है चलते हुए, रंग जो है वो पेल हो जाता है। इसके अलावा अगर आप अपने टेस्ट कराएं तो खून में पोटेशियम की ज़्यादती होती है और यूरिया और क्रेटिनिन जो है वो ज़्यादा हो जाता है। डॉक्टर आपको बताता है कि आपके ब्लड टेस्ट सही नहीं है। इसके अलावा बहुत ज़्यादा कमज़ोरी और थकावट होती है। जब ये गुर्दे के फेल होने की अलामात होती हैं तो फिर डॉक्टर आपको क्या एडवाइस करता है? फिर आपको कहते हैं कि आप डायलिसिस करा लें, जिसमें आम ज़बान में इसको कहते हैं कि आप अपने गुर्दे वॉश करा लें। लेकिन ये एक बहुत ही तकलीफ़ देह अमल होता है, इसमें पैसे भी लगते हैं, इसमें टाइम भी लगता है और दिन ब दिन जो है वो मरीज़ कमज़ोर होता जाता है। आपको कम अज़ कम दो दफ़ा दिन में जो है ना वो हफ्ते में दो दफ़ा जो है आपको डायलिसिस के लिए जाना पड़ता है, डायलिसिस सेंटर, जहाँ पे आपका खून साफ़ किया जाता है, क्योंकि गुर्दे इस काबिल नहीं रहते कि जिस्म के फासिद मादों को ख़ारिज कर सकें। उसके अलावा आपको पता है कि शुगर की वजह से जो खून की नालियाँ होती हैं वो तंग हो जाती हैं। अगर आप उनकी जो है वो सुकड़ जाती है और खून दिल को कम पहुंचता है, जिसकी वजह से सांस भी फूल जाता है या पाँव सूजना शुरू हो जाते हैं या थोड़ा सा काम करने से दर्द होती है छाती में और उल्टे हाथ में। तो इसका इलाज बहुत ज़्यादा महंगा है। इसके लिए वो आपने सुना होगा जी एंजियोग्राफी भी करते हैं, स्टेंट भी डालते हैं और उसकी वजह से खून की नालियों को खोलते हैं, लेकिन इसमें बहुत ज़्यादा पैसे भी लगते हैं, तकलीफ़ भी होती है और ज़रूरी नहीं कि इंसान जो है वो दिल के अटैक से बच सके, लेकिन उसका जो इस हालत तक पहुंचने से पहले अगर आप थोड़ी सी एहतियात कर लें तो आप इन कॉम्प्लिकेशन से बच सकते हैं। वो कैसे? सबसे पहले तो आप अपना वज़न जो है वो करें और देखें कि आप का वज़न तो ज़्यादा नहीं है। सबसे पहले अपने स्केल को ज़ीरो पे लेके आएँ और फिर उसके बाद सुबह उठते ही वज़न करें और वॉशरूम से फ़रागत के बाद वज़न करें। हल्के कपड़ों में वज़न करें और स्केल को हमवार और सख्त सतह पर रखें। अगर आप खुशकिस्मत हैं, अगर आपका वज़न ज़्यादा नहीं है, लेकिन आपका वज़न ज़्यादा होना जो है वो भी बहुत सी बीमारियों की जड़ है और अक्सर जो लोगों को ज़ियाबीतस या शुगर होती है उनका वज़न भी ज़्यादा होता है। तो आप अपनी जो है वो सेहतमंद आदत अपनाकर अपनी शुगर या ज़ियाबीतस को रिवर्स कर सकते हैं। और वो healthy lifestyle क्या है? एक तो आप जो है बाहर से खाना खाना छोड़ दें, तली हुई चीज़ों से जो है वो परहेज़ करें, उसकी जगह हेल्दी फूड, सेहतमंद खुराक लें जिसमें फल और सब्जियां आते हैं और जो है वो स्टीम करके तली हुई खुराक की बजाय स्टीम की हुई खुराक खाएं। टीवी के आगे ना बैठें, बल्कि जो है वो किताबें पढ़ने की आदत डालें और अपनी सेहत का ख्याल, ख़ास ख्याल रखें, एक्सरसाइज करें, वॉक करें, कम अज़ कम तीस मिनट रोज़ाना वॉक करें। और उसके अलावा अपनी नींद, कोशिश करें कि जो अल्लाह ताला ने एक निज़ाम बनाया है, आप रात को जल्दी सो जाएं और सुबह जल्दी उठें। कार का इस्तेमाल कम करें, बाइक इस्तेमाल करें या फिर पैदल चलें। तो आप healthy lifestyle अपनाकर अपनी शुगर को रिवर्स कर सकते हैं। लेकिन ये नहीं है कि आप एक दफ़ा आपका ब्लड टेस्ट नॉर्मल आ जाए तो आप फिर पुरानी आदत पे वापस चले जाएं, बल्कि वो आपको मुस्तकिल अच्छी आदत अपनानी है। तो वो हम आपको अगली वीडियो में बताएंगे। उम्मीद है आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। इसको बार बार देखें, अपने माइंड में आप उन कॉम्प्लिकेशन से बचने की कोशिश करें जो शुगर के साथ हैं। और आपका बहुत शुक्रिया कि आपने टाइम निकाला और ये वीडियो देखी।